अंजीर के इन फायदों को जानकर चौक जाएंगे आप दोस्तो जब इस तरी को स्वास्त रखने की बात होती है तो सभी डाक्टर फाल खाने की जरूर ही सराह देते हैं बेसे गुड़कारी फलों की कमी नहीं है लेकिन हम इस वीडियो में सिर्फ अंजीर फल की ही बात करेंगे अंजीर का स्वास्त के लिए काफी फायदमंद माना जाता है दोस्तो अंजीर का स्वास्त तो आप किसी भी समय कर सकते हैं लेकिन अगर आप अंजीर का स्वास्त सुबह खाली पेट करते हैं तो इससे आपके स्वास्त को कई गुना लाब पहुचेगा सुबह खाली पेट अंजीर का सेवन करने से कई भी मारिया दूर होती है अंजीर में जिंक, मैगनीज, मैगनीसियम, आयरन, फाइवर, विटामिन A, B, C, K और केलसियम जिसे तब तो पाय जाते हैं साथ इसमें Anti-Action भी मौजूद होता है दोस्तों अंजीर के फल दो परकार के होते हैं एक बोया हुए अंजीर होता है जिसके फल और पत्ते बड़े-बड़े होते हैं और दूसरे परकार के अंजीर वो होते हैं जो जंगली होते हैं तसा जो पहले वाले अंजीर की तूलना में छोटे होते हैं इसके फल और पत्ते पहले वाले अंजीर के मुकाबले में से काफी छोटे होते हैं दोस्तों अंजीर के पेड़ों को लगाने वाली चुने जाने वाली भूम अतितिक उपचाव होती है इस भूमी पर अंजीर की पैदावार बहुत अच्छी मात्रा में होती है अंजीर के पेड काफी बड़े होते हैं अंजीर का स्वास्त खाने में बहुत ही मीठा और स्वाधिश्ट होता है ये स्वास्त की ध्रिष्ट से बहुत ही उपयोगी होता है अंजीर के कच्चे फल का रंग हरा होता है और पके फल का रंग पीला या बैगनी होता है अंजीर के फल के अंदर का रंग बहुत ही लाल होता है तो दोस्तों अजीर जानते हैं अंजीर खाने से होने वाले मतपुड फायदों के बारे में हेल्थ से जुड़े और वीडियो को देखने के लिए मेड़ आप को सस्क्राइब करें और वेल आइकन को दबाने के साथ ही आल नोटिपिकेशन को वान कर लें ताकि जब भी मैं नए वीडियो अप्लोड करू तो उसका नोटिपिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके इसके पर सुगर लेवल को कम करने मदद कर सकता है इसलिए आप सलाद और स्मोधी में कटे हुए अंजीर का इस्तमाल कर सकते हैं दूसरा फायदा इम्मूटी को बनाता है मजबूत दोस्तो कमजोड इम्मूटी वाले लोग अंजीर को डायट में जरूर ही सामिल करें यह फल चित के क्याड होने वाले हीरदे और दिमाग के रोगों में बहुत ही फायदा मिलता है इसके अला जुखाम में पांच अंजीर को डाल कर उबाल लीजिए और इसे छान कर इस पानी को गरम-गरम सूबह और साम पीने से जुखाम में लाब होता है चौथा फायदा क्लोस्ट को साफ करता है और उसे खत्म करने के लिए क्लोस्टाल को आतों तक ले जाता है दोस्तों सूखे अंजीर समगर क्लोस्टाल को कम करते हैं क्यूंकि उनमें ओमेगा-3, ओमेगा-6 fatty acid और phytoesterol मौजूद होते हैं जो सरी में प्राकिर्टिक क्लोस्टाल संसेशन को कम करने के सा साथ, blood pressure को भी नेतित में रखते हैं, अंजीर में vitamin B6 भी मौजूद होता है, जो सरी में serotonin के उत्पादन का कारड़ बनता है, यह serotonin आपके मूड को अच्छा करता है, और क्लोस्टाल को कम करने मदद करता है, पांचवा फायदा, बजन गटाने में करता है मदद, दोस्त एक अच्छा कैलसियम आहार लेने से आपकी हड़िया सौस्त रहती हैं, क्योंकि दोस्तों हमारा सरीर अपने आप कैलसियम का अतपादन नहीं करता है, इसलिए में सोया बीन, दूद, हारी पत्तेदार सबजियां, और अंजीर जैसे बारी सरोतों पर निर्भर रहना पड़ में ऐसे किसी और अच्छा सुद वीडियो के साथ, तब तक लिए अपना ख्याल रखिए, खुस रहिए, जैहिंद